गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, अभी जो हम टॉपिक स्टार्ट करने जा रहे हैं GNM सेकेंड ईयर का मेडिकल सर्जिकल फर्स्ट का हाइपरटेंशन। हाइपरटेंशन क्या है, पहले आप इस फोटो को गौर से देखिए। हाइपरटेंशन में दो चीज होता है, सिस्टोलिक प्रेशर और डायस्टोलिक प्रेशर। जो शुरुआती होता है, जो ऊपरी होता है वो सिस्टोलिक प्रेशर होता है, जो निचला होता है वो डायस्टोलिक प्रेशर होता है। आपको जो नॉर्मल बीपी होता है 120 बाई अस्सी होता है, मीन्स कि सिस्टोलिक प्रेशर 120 होता है और डायस्टोलिक प्रेशर 80 होता है। जिस जब, जब नॉर्मल प्रेशर 120 बाई अस्सी आता है तो उसको हम लोग नॉर्मल बीपी बोलते हैं। लेकिन जब वही बीपी 120 से ऊपर जाने लगता है, 129, 30, 40, तो उसको हम लोग एलिवेटेड हाई प्रेशर बोलते हैं। जब उससे भी ज़्यादा जाता है 140, 150, 160, और जो डायस्टोलिक प्रेशर होता है वो 90, 95, तो उसको हम लोग एलिवेटेड हाई ब्लड प्रेशर बोलते हैं। अभी हम जो बात करेंगे हाई ब्लड प्रेशर के बारे में बात करेंगे, हाइपरटेंशन के बारे में बात करेंगे। हाइपरटेंशन जो है एक सामान्य बीमारी है, आज के समय में एक, एक सामान्य बीमारी बन गया है। और <clears throat> और इसमें क्या है, एक, एक जो बीपी है, ब्लड प्रेशर है, एक रक्त का चाप है, मतलब कि रक्त पर कितना दबाव है, कितना चाप है, उसको बतलाता है ब्लड प्रेशर। जब बीपी प्रेशर बहुत ज़्यादा हो जाता है तो उसको हम लोग हाई ब्लड प्रेशर बोलते हैं। जब बहुत ज़्यादा लो हो जाता है तो उसको हम लोग लो ब्लड प्रेशर बोलते हैं। अभी हम जो बात करेंगे हाई ब्लड प्रेशर के बारे में बात करेंगे, मतलब कि जब आपका बीपी 120 से ऊपर, मतलब कि 40 हो, 50 हो, 60 हो, तो उसको हम लोग बोलते हैं हाई ब्लड प्रेशर। जिस ये, ये जो हुआ सिस्टोलिक प्रेशर हुआ है। डायस्टोलिक प्रेशर नॉर्मल होना चाहिए 80, जब अब 85 हो, 90 हो, 100 हो, तो उसको हम लोग बोलेंगे हाई ब्लड प्रेशर बोलेंगे। अभी हम बात करेंगे हाई ब्लड प्रेशर के बारे में बात करेंगे। हाई ब्लड प्रेशर जब बढ़ता है तो आदमी के अंदर क्या क्या लक्षण होने लगता है, उसकी क्या पहचान होता है। हाई ब्लड प्रेशर जब बहुत ज़्यादा होने लगा हो जाता है तो आपको सर में दर्द आना चालू हो जाता है। हाई ब्लड प्रेशर बहुत जब बहुत ज़्यादा हो जाएगा तो सर में क्या होगा, दर्द होने लगेगा, बेचैनी होने चालू हो जाएगा, सांस लेने में तकलीफ आने लगेगा, चक्कर आने लगेगा, सीने में दर्द होने लगेगा, मूत्र में खून आना चालू हो जाएगा और नाक से खून बहना चालू हो जाएगा।
एक ही इसका लक्षण है, जब इस टाइप का लक्षण आपको महसूस हो तो मीन समझ जाइए कि आपका जो प्रेशर है हाई प्रेशर है, आप हाई प्रेशर से सफ़र कर रहे हैं। ऐसी स्थिति में आपको तुरंत डॉक्टर के पास जाकर अपना प्रेशर चेकअप करवा लेना चाहिए कि प्रेशर मेरा कितना हाई है। हाई तो है लेकिन कितना हाई है, क्योंकि उसके हिसाब से आपको डॉक्टरी सलाह की जरूरत पड़ती है। हाई ब्लड प्रेशर के कारण क्या हो सकते हैं? हाई ब्लड प्रेशर के विभिन्न प्रकार के कारण हैं। इसको हम लोग दो भाग में बांट देते हैं, प्राइमरी हाइपरटेंशन और सेकेंडरी हाइपरटेंशन। प्राइमरी जो हाई ब्लड प्रेशर होता है, जैसे आप देखते होंगे, जैसे कोई व्यक्ति है जिसे उसको बहुत ज़्यादा काम पड़ गया तो बहुत ज़्यादा काम कर रहा है तो उससे भी प्रेशर थोड़ा सा बढ़ जाता है। जब कोई व्यक्ति दौड़ के आ रहा है उससे भी बहुत ज़्यादा प्रेशर बढ़ जाता है। चाहे अचानक कुछ घटना घट गई उससे भी बहुत ज़्यादा प्रेशर बढ़ जाता है। अचानक कोई बात हो गया उससे भी प्रेशर क्या होता है, बढ़ जाता है। तो इसको हम लोग बोलते हैं प्राइमरी ब्लड प्रेशर। इसमें क्या होता है कि तुरंत पुनः जैसे ही टेंशन फ्री होगा, जैसे ही आप रिलैक्स मोड में आएंगे, वो अपने आप प्रेशर क्या होगा, डाउन लेवल में आ जाएगा। जो सेकेंडरी, लेकिन जो सेकेंडरी जो हाई ब्लड प्रेशर होता है वो किसी न किसी कारण के चलते होता है। उस जब तक से उस कारण को आप ट्रीट नहीं करेंगे तब तक से वो बीमारी नहीं जा सकता है, तब तक से आपका प्रेशर हाई ही रहेगा। जैसे आपको एनीमिया, एनीमिया हो गया, शरीर में जैसे ब्लड की कमी हो गई, आपको गुर्दा की बीमारी हो गया, आपको थायराइड की समस्या हो गया, कोई गर्भ निरोधक गोलियां आपने ले ली है, आपको बहुत कभी चोट लग गया हो, आपकी शराब की लत है, तो ये सब क्या करते हैं, ये सेकेंडरी ब्लड प्रेशर के कारण होते हैं। इसमें क्या होता है कि आपको बीपी को बढ़ा देता है। जब तक से वो चीज़ कम नहीं होगा, जब तक से उस चीज़ को आप आदत नहीं छोड़िएगा, तब तक से वो, वो आपको बीपी को बढ़ाए रखेगा। बीपी को बढ़ाने वाला एक और कारण है आपको बढ़ती हुई उम्र। यदि आपका उम्र बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ है तो ब-, ज़्यादा उम्र के व्यक्ति को ज-, अक्सर आप शिकायत सुनिएगा हाई बीपी का। आप देखोगे अपने सामाजिक क्षेत्रों में कि जो व्यक्ति का जो उम्र ज़्यादा हो जाता है उसको हाई बीपी का शिकायत रहता है हमेशा। अनुवंशिकता मतलब कि यदि आपके परिवार में यदि किसी को इसकी शिकायत है तो आपको भी इस टाइप की शिकायत होने की संभावना रहता है। दूसरा होता है मोटापा। मोटा व्यक्ति को जो जिसके अंदर मोटापा होता है उसको हाई बीपी की समस्या रहता है, क्योंकि मोटे व्यक्ति में फैट की मात्रा ज़्यादा होती है, पानी की मात्रा ज़्यादा होने के कारण जो मांस, जो नसें होती हैं, जो धमनियाँ होती हैं, उसके ऊपर क्या होता है, प्रेशर पड़ता है। प्रेशर पड़ने के कारण क्या होता है, बीपी हाई हो जाता है। शारीरिक गतिविधियों में कमी, जैसे कुछ व्यक्ति ऐसे होते हैं जो अक्सर रिलैक्स मूड में सोना ज़्यादा पसंद करते हैं, कोई काम करना नहीं पसंद करते हैं, हमेशा ज़्यादा बैठना पसंद करते हैं, वैसे व्यक्ति को आपको बीपी की शिकायत रहने की संभावना ज़्यादा रहती है। धूम्रपान करना, जो व्यक्ति बहुत ज़्यादा मात्रा में धूम्रपान करता है, नशा की लत है, उसको बीपी का शिकायत रहने का डर हमेशा रहता है।
शराब पीना, जो व्यक्ति ज़्यादा मात्रा में शराब पीता है उसको भी बीपी का शिकायत रहता है। उसके बाद जब बहुत ज़्यादा नमक खाना, जो व्यक्ति नमक बहुत ज़्यादा खाते हैं उसको भी बीपी का शिकायत ज़्यादा रहता है। जो व्यक्ति बहुत ज़्यादा वसा युक्त भोजन खाते हैं उसको भी बीपी का शिकायत रहता है। मानसिक तनाव, जो व्यक्ति मान लीजिए मानसिक तनाव कभी ऐसी हो जाती है कि आपको लंबा लंबा बहुत ज़्यादा दिनों तक नींद नहीं आती है, रात रात भर जगे रहते हैं, प्रेशर में रहते हैं, तो ऐसे व्यक्ति का बीपी अपने आप हाई हो जाता है। डायबिटीज, डायबिटीज भी बीपी बढ़ाने में सबसे बहुत अहम रोल निभाता है। जिस व्यक्ति को डायबिटीज की शिकायत रहती है उसको भी बीपी का शिकायत रहता है। गर्भावस्था, प्रेगनेंसी के दौरान भी आपका बीपी हाई हो जाता है। प्रेगनेंसी के दौरान जो बीपी होता है 140 बाई नब्बे होता है, 140 बाई नब्बे होता है, क्योंकि उस टाइम बीपी अपने आप वो बढ़ जाता है। हम बीपी से कैसे बचाव करेंगे? बीपी से बचाव करने के लिए आपको पहले तो अपने को एक्सरसाइज कीजिए, अच्छा नींद लीजिए, स्वस्थ आहार लीजिए और स्वस्थ जीवन शैली जीने की कोशिश कीजिए। शराब की नशा मत कीजिए और अपने रक्तचाप कंट्रोल करने के लिए फैटी चीज़ मत लीजिए, ठीक ना। वजन पर वजन पर कंट्रोल रखें, उसके लिए रोज़ आप नियमित एक्सरसाइज करें, नियमित व्यायाम करें। जो खाना ले उसमें ज़्यादा मात्रा में फाइबर्स युक्त खाना ले, डाइट प्लान ज़्यादा हो, कोलेस्ट्रॉल की मात्रा कम हो, ताकि आपको ऐसी शिकायत न मिले। शारीरिक रूप से हमेशा एक्टिव रहिए। शारीरिक रूप से हमेशा एक्टिव रहने से क्या होता है, शरीर भी एकदम सही रहता है, फिट रहता है और आपको जो कर्ण धमनियाँ होती हैं उसमें कोलेस्ट्रॉल मात्रा होता है बढ़ता नहीं है। नहीं तो होता क्या है कि कोलेस्ट्रॉल की इतना मात्रा बढ़ जाता है कि वो धमनियों को लॉक कर देता है, ब्लॉक कर देता है, जिसके चलते आपका बीपी अपने आप बढ़ जाता है। धूम्रपान से अपने आप को परहेज रखिए, धूम्रपान मत किया कीजिए। धूम्रपान करने से क्या होता है, बीपी को बढ़ने की शिकायत रहता है। शराब मत पीजिए, नींद पर्याप्त मात्रा में लीजिए। कितने व्यक्ति को रात में सुनते हैं कि नींद नहीं आ रहा है, दो दो दिन से, तीन दिन से, ऐसे नहीं करना चाहिए। आराम से खाओ पियो और आराम से नींद लो और ऐसा भी वर्क ना करो जिससे मेंटली प्रेशर अपने आप बढ़ जाए। हाई प्रेशर की जांच कैसे होगा? जब भी आपको जैसी शिकायत हो तो आप तुरंत डॉक्टर के पास जाइए। डॉक्टर के पास जाने के बाद बीपी टेस्टिंग कराइए। उसके बाद इसके क्या क्या कारण है, जैसे यूरिन इसके क्या क्या कारण है, क्यों आपका बीपी हमेशा बढ़ रहा है, उसके लिए ईसीजी करा लीजिए, कोलेस्ट्रॉल लेवल चेक करा लीजिए, यूरिन टेस्ट करा लीजिए, ताकि पता चल जाए कि आपके बीपी क्यों ज़्यादा बढ़ रहा है। बीपी <clears throat> के लिए बहुत सी दवाएं भी बाज़ार में है। एम्लोडिपिन है, एम्लोकाइंड एटी है, उसके बाद टेलमिसार्टन है, बीटा ब्लॉकर है, उसके बाद <clears throat> फ्यूसेमाइड है, यानी बहुत सी ऐसी दवाइयाँ हैं जो कि बीपी को कंट्रोल कर सकता है। लेकिन उसके लिए बीपी को कंट्रोल करने के दवाई के साथ साथ आपके जीवन शैली में भी परिवर्तन करना पड़ेगा, क्योंकि एक ऐसी चीज़ है ये लगा ये हमेशा रहने वाला चीज़ है। तो उसके लिए सबसे बढ़िया है दवा के साथ साथ अपने जीवन शैली में परिवर्तन कीजिए। आप फाइब्रस युक्त खाना खाइए, कोलेस्ट्रॉल वाला खाना कम करिए, अपने लाइफ को ज़्यादा एक्टिव रखिए, एक्सरसाइज कीजिए, व्यायाम कीजिए, टेंशन फ्री रहने की कोशिश कीजिए, ताकि आपका शरीर क्या रहेगा, स्वस्थ रहेगा। तनाव कम करें, फिजिकल एक्टिविटी बढ़ा ले, तनाव स्वस्थ जीवन शैली जीने की प्रयास करें, ताकि आपका लाइफ क्या होगा, कंट्रोल में रहेगा, बीपी कंट्रोल में रहेगा और आपको किसी भी प्रकार की समस्या नहीं होगा। Thank you. यदि मेरा चैनल आपको अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।